नमस्कार स्वागत है आपका इंडिया खबर की आउडियो बुलिटिन में हिंदू वर्सिस हिंदुत्वर टिपड़ी पर मचा सियासी गमसान केंद्रिय मंत्री एन रायन स्वामी बोले राहूल गांदी नहीं है हिंदू क्रिस्मस और नए साल को लेकर अलर्ट MP दिली से लेकर ते लागना तक कई राज्यों ने बढ़ाई सकती बढ़ते कोरोना के बीच आक्शन में चुनाव आयोग स्वास्ते सचिफ के साथ 27 दिसंबर को होगी बड़ी भैटक फेस्बुक, वाटसाप, इंस्टरग्राइम यूजर्स की परसनल डीटेल चुराती है ये फिशिंग वेब साइट मेटा ने यूजर्स को दी चिताफनी देश में पिछले 24 गंटे में कोरना के 6650 नए केस दर्ज ओमिक्रॉन से अब तक 358 संक्रमित अमेरिका में कहर ला सकता है ओमिक्रॉन वेरियन डेल्टा से भी ज्यादा है प्रभावी जनवरी से मार्च के बीच अमेरिका में ओमिक्रॉन के 14 करोड मामले का अनुमान लेकिन लक्षन नहीं होंगे गंबीर शेर बाजार की तेजी पर शुरुआत सेंसिक 57350 के पार खुला निफटी 17150 के उपर पहुचा प्रोकबड़ी लीग 2021-22 रुमान चक मकाबले में पटना पारिट्स को मिली जीत रोहिद गुलिया ने किया सीजन का पहला सुपर रेड प्रभास की फिल्म रादेश श्याम का ट्रेलर रुलीस 14 जनवरी 2022 को रुलीस होगी फिल्म ये थी अब तक की मुखे समचार खबरों में बने रहने के लिए देखते रहे हिंदिया खबर